दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी एकॉनमी वाले देश चीन के आर्थिक हालात लगतार बत्तर होते जा रहे हैं। लाग कोशिशों के बाद भी चीन की सरकार विदेशी कमपनियों और निवेशकों का भरोसा जीतने में नाकाम रही है। विदेशी निवेशक तेजी से चीन से पैसा निकालने में लगे हैं। यही बज़े है कि 25 साल में पहली बार देश में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी FTI गेज माइनस में चला गया है। यह FDI को मापने का पैमाना है जो 1998 के बाद पहली बार माइनस में गया है सरकारी आंक्रों के मुताबिक तीसरी तिमाही में डाइरेक्ट इन्वेस्टमेंट लायबिलिटीज माइनस 11.8 अरब डॉलर रही जो पिछले साल समान तिमाही में 14.1 अरब डॉलर रही थी इसका मतलब है कि विदेशी कमपनिया चीन में निवेश करने के बजाए अपना पैसा निकालने में लगी है State Administration of Foreign Exchange सेफ के आंक्रों में यह बात सामने आई है Direct Investment Liabilities में विदेशी कमपनियों के ऐसे profit को भी शामिल किया जाता है जिसे अब तक विदेश नहीं भेजा गया है या shareholders के बीच नहीं बाता गया है साथ ही इसमें Financial Institutions में विदेशी निवेश को भी शामिल किया जाता है चीन में FTI की थाह बताने वाले पैमाने में भी साल के पहले 9 महीने में 8.4% गिरावट आई है पहले 8 महीने में ये 5.1% थी चीन और अमेरिका में तनाव चीन की एकॉनमी को कई मोर्चों पर चुनोतियों का सामना करना पर रहा है साथ ही चीन और अमेरिका के बीच लंबे समय से तनातनी चल रही है इससे विदेशी निवेशक और कमपनिया बुरी तरह घबराई हुई है और वहां से अपना पैसा निकाल रही है दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी असेट मेनेजमेंट कमपनी वैंगार ने भी चीन से बोरिया बिस्तर समेक लिया है कमपनी ने कहा है कि वह दिसंबर तक शंघाई में अपना दफतर बंद कर देगी कमपणी ने चीन में अपने जॉइंट वेंचर की हिस्सेदारी स्थानिय कमपणी को बेच दी है एकॉनमी में जान फूपने के सरकार के सारे प्रयास नाकाम हुए है पिछले महीने सरकार ने 137 सरब डॉलर का सॉवरेन बॉंड मंजूर किया था इसका इस्तिमाल मुख्य रूप से इंफ्रा प्रोजेक्ट को फंड करने के लिए किया जाएगा सितंबर में सरकार ने देश के दो सबसे बड़े शहरों वीजिंग और शंगाई में capital control में भी जील देने की घोशना की थी ताकि विदेशी निवेशका असानी से देश से अपना पैसा ला सके और ले जा सके चीन की प्रमोक बैंक ने भी विदेशी निवेशकों की चिंताओं को दूर करने के लिए कई टॉप Western कंपनियों से बात की है लेकिन विदेशी कमपनिया इस बात से घबराए हुई है कि चीन की सरकार ने उनकी निगरानी बढ़ा दी है